Welcome to the Stylish Coder. उम्मीद है कि आप सब बढ़िया होंगे। आज का हमारे पास क्वेश्चन है Restore The Array, एक LeetCode का Hard लेवल का ये क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में हमको बता रखा होगा कि लाइक हमने एक प्रोग्राम लिखा होगा जिसको क्या करना है कि इंटीजर्स को प्रिंट करना है, बट मिस्टेक हमने ये कर दी कि हम उसको एज एन Array के फॉर्म में प्रिंट नहीं करवा रहे, हमने उसको स्ट्रिंग के फॉर्म में प्रिंट करवा रहे हैं, ठीक है। तो हमको इसके अंदर उस मिस्टेक को सुधारना है। तो लाइक हो क्या रहा होगा, अभी हमारे पास कोई नंबर है वन थाउजेंड, ठीक है। तो ये एक नंबर है, हमारे पास कुछ गिवन में हो दिया होगा हमको के, ठीक है। जो भी हमारे पास लाइक इस Array के अंदर जो भी नंबर बनेंगे वो हमारे वन से लेके के के बीच में होंगे, ठीक है। ना वो ज़ीरो हो सकता है ना वो के से ज़्यादा हो सकता है, ठीक है। तो लाइक अगर अपन देखते हैं ना इसके अंदर कि हम अगर ये मिस्टेक नहीं हुई होती हमसे तो ये नंबर किस टाइप में प्रिंट हो सकता था। तो फर्स्ट अगर हम देखते तो हम एक सिंगल वन को प्रिंट करवा सकते थे, ठीक है। ज़ीरो अलग, ज़ीरो अलग, ज़ीरो अलग को प्रिंट करा सकते थे, ठीक है। एक ऐसे हो सकता था, या ये टेन बन जाता, टेन बन गया तो ये ज़ीरो कोमा ज़ीरो ये भी प्रिंट हो सकता था, या ये ऐसे टेन के साथ ये दोनों ज़ीरो क्या ऐसे भी प्रिंट हो सकते थे क्या, आ, या ये हंड्रेड के फॉर्म में तो प्रिंट नहीं हो रहा था कि ऐसे करके कुछ इस टाइप के हो सकता था हमारे पास पॉसिबल एरेज, ठीक है। बट हमने मिस्टेक क्या कर दी, हमने इस Array को एज एन स्ट्रिंग बना दिया। तो अब हमारे पास क्या है कि हमको इस क्वेश्चन में ये करना है कि लाइक हमारे पास जो ये गिवन के गिवन होगा, ठीक है, लाइक मेरे पास ये वन है, ये वन से आ, के के बीच में होना चाहिए, ठीक है, ये ज़ीरो वन से के के बीच में होना चाहिए। और ऐसे करके मुझे ये बताना है कि लाइक मैं कितने एरेज बना सकता हूँ जिसके अंदर ये जो भी नंबर इसके अंदर आएगा वो बीच में हो वन से के के बीच में, ठीक है। तो हमको लीडिंग ज़ीरो नहीं रखना है, तो मीन्स ये वाला Array तो हमारा हो नहीं सकता है पॉसिबल, ठीक है। इसके अंदर देखो टेन तो हमारा पॉसिबल है, दूसरा ज़ीरो एंड ज़ीरो ये हमारे पॉसिबल नहीं है, ये वाला भी हमारे लिए पॉसिबल नहीं क्योंकि ज़ीरो लीडिंग हो रहा है, ठीक है। इसमें भी एक ज़ीरो सिंगल ज़ीरो अकेला गया, ठीक है। तो हमारे पास जो भी पॉसिबल होगा वो क्या होगा कि ये पूरा का पूरा नंबर ही हमारे लिए पॉसिबल होगा। मीन्स इस वाले जो एग्जाम्पल है इससे हम कितने सिर्फ एक Array को यहाँ पे फॉर्म कर सकते हैं, ठीक है। तो लाइक अगर अपन इसका दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं, दूसरे एग्जाम्पल में इन्होंने कि हमको वन थाउजेंड दे रखा है, स्ट्रिंग से प्रिंट हुआ है, और साथ में क्या हो गया कि हमारी जो लिमिट है के इक्वल टू टेन गिवन है, ठीक है। क्या हम प्रिंट करवा सकते हैं कि हाँ करा सकते हैं कि फर्स्ट में अपन वन को कर देते हैं क्योंकि वन टेन से लो छोटा है, ठीक है। बट हमारे पास जो भी नेक्स्ट नंबर आएंगे वो सब क्या होंगे, ज़ीरो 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 होंगे, ठीक है।
अगर हम यहाँ पे लेते हैं कि दूसरा नंबर बनता टेन बनता, टेन से करते जो भी इसके बाद सेकंड नंबर पे जो भी होगा वो क्या होगा, ज़ीरो होगा। इट मीन्स कि हम इस नंबर को इतनी सी रेंज में नहीं बना सकते, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे दूसरा एग्जांपल वन थ्री वन सेवन करके है जिसकी रेंज टू थाउजेंड है, ठीक है। तो इन्होंने यहाँ पे पॉसिबल एरेज हमको बता दे कि इतने पॉसिबल एरेज हो सकते हैं और हम उन एरेज का यहाँ पे क्या बता देंगे, काउंट बता देंगे, कितना एट होगा, ठीक है। तो ये तो हो गई हमारी एग्जाम्पल्स की बात। तो बात करते हैं इसकी सॉल्यूशन अप्रोच की। तो हमारे पास लाइक ये नंबर है, ठीक है, वन थ्री वन सेवन। तो हमको इस वन थ्री वन सेवन में चेक करना है कि हम कितने एरेज को फॉर्मेट कर सकते हैं जिसमें जो भी सिंगल डिजिट का नंबर हो वो हमारा ज़ीरो ना हो, लीडिंग ज़ीरो ना हो उसके पास, और वो हमारी इस रेंज के अंदर आए, ठीक है। तो लाइक मैंने यहाँ पे जो मेरे पास नंबर है वन थ्री वन सेवन करके, ठीक है, इसको मुझे ब्रेक डाउन करना पड़ेगा क्योंकि मुझे सिंगल सिंगल एलिमेंट्स तक जाना है। मीन्स करना क्या है, मुझे लाइक जो ये स्ट्रिंग है इसको सब स्ट्रिंग में डिवाइड करना, देन उसको चेक कर लेनी उसकी रेंज, ठीक है। तो बेसिकली मैं इसको अगर इस पार्ट में अगर ब्रेक डाउन करता हूँ, फर्स्ट मैंने क्या किया, वन को रखा, ठीक है, और ये थ्री वन सेवन था, ठीक है। अगेन मैं इसको कैसे ब्रेक डाउन कर सकता हूँ, यहाँ पे कोमा लगा देता हूँ एक बार तो सही रहेगा अपने को अंडरस्टैंड। वन थ्री वन सेवन के यहाँ से, ठीक है, तो तेरह सत्रह हो गया, फिर वन थ्री वन, फिर कोमा सेवन, या मुझे इस पूरी स्ट्रिंग को भी मैं रख सकता हूँ, ठीक है। तो ये मेरे पास पॉसिबल वेज है जिस फॉर्म में मैं इस स्ट्रिंग को ब्रेक डाउन कर सकता हूँ, ठीक है। क्या मेरे पास लाइक ये यहाँ से ब्रेक डाउन हो गई है, क्या मुझे इस स्टेप्स को भी मुझे क्या ब्रेक डाउन कर सकता हूँ मैं? हाँ जी कर सकते हो, क्योंकि मुझे इसकी लाइक बात करते हो तो अपने को सिर्फ इसके सब स्ट्रिंग्स के बारे में पता करना है कि सब स्ट्रिंग हमारी रेंज क्या रेंज होगी, वो रेंज हो रही होगी वन से वो छोटा हो सकता है, बड़ा हो सकता है और वो के के बराबर हो सकता है, ठीक है। तो ये रेंज होगी हमारे पास। तो लाइक हम इसको और डिवाइड करते हैं तो मेरे पास क्या बनेगा, वन थ्री, ठीक है, लाइक ये थ्री वन सेवन है, इसको अपन डिवाइड करते हैं तो वन थ्री वन सेवन ऐसा रह सकता है, या ये कुछ आ, वो सॉरी यहाँ पे थ्री वन आ जाएगा, ये सेवन हो जाएगा, ठीक है। अगर हम चाहें तो हमारे पास ये सेवनटीन बचा, क्या मैं इसको और डिवाइड कर सकता हूँ? कर सकता हूँ कि सिर्फ सेवनटीन है, ठीक है। थ्री तो मेरे पास एज इट इज़ है, तो मैंने यहाँ पे वन कोमा सेवन कर दिया, ठीक है। तो लाइक अगर आप देखो कि मेरे पास अगर मैं यहाँ फर्स्ट में इसको डिवाइड करता हूँ तो मेरे पास यहाँ से कितने रिजल्ट बनते हैं, कितने एरेज में बना सकता हूँ जो कि मेरे इस रेंज में आ रहे हों कि मैं यहाँ से फोर एरेज बना सकता हूँ, ठीक है। अब बात करते हैं इधर दूसरी जो मेरी स्टार्टिंग की जो एरे निकलती है वो थर्टीन की हो गई, मीन्स पीछे कितना सेवनटीन बचा। क्या मैं इसको और तोड़ सकता हूँ? लाइक मैं इसमें एक डिवाइड यहाँ से कर सकता हूँ, कर सकता हूँ ना, वन सेवन, ठीक है।
तो मेरे पास इस वाले लाइक मैंने अगर इसको यहाँ से थ्री के यहाँ से तोड़ा होता तो मेरे पास क्या हो जाता, सेकेंड हो जाता। मतलब यहाँ से मेरे पास दो एरेज में फॉर्म कर सकता था। क्या मैं इसको और ब्रेक डाउन कर सकता हूँ? वन थ्री वन तो मेरा फर्स्ट पार्ट हो गया। सेकेंड पार्ट को देखो, क्या मैं इसको और ब्रेक डाउन कर सकता हूँ? नहीं कर सकता हूँ। अगर ब्रेक डाउन करता हूँ तो मेरे पास जो पीछे वाली स्ट्रिंग है उस टाइप की हो जाएगी। मीन्स मेरे पास यहाँ से कितना वन स्ट्रिंग में फॉर्म कर सकता हूँ और यहाँ से मैं वन स्ट्रिंग फॉर्म कर सकता हूँ। तो लाइक अगर देखो यहाँ से टू, यहाँ से सॉरी यहाँ से फोर, यहाँ से टू, सिक्स, सेवन और एट, ए एट एरेज में इस स्ट्रिंग से बना सकता हूँ इस रेंज के अंदर, ठीक है। तो मेरा आंसर कितना हो गया, एट हो गया, ठीक है। तो लाइक अगर हम इसको समराइज करते हैं कि हमारी अप्रोच हो क्या रही होगी, हम बेसिकली लाइक हमारे पास जो नंबर है वन थ्री वन सेवन, हम इसको one by one break down करवाएंगे, ठीक है। लाइक पहले फर्स्ट में ही ऐसे ब्रेक डाउन करवाया, फिर ऐसे ब्रेक डाउन करवाया, इस पार्ट हो गया, फिर इतना पार्ट बचा, इसके इसको अपन इसमें अलग अलग डिवाइड करवा करा के चेक करेंगे क्या ये हमारी इस रेंज के अंदर है या नहीं, ठीक है। और इन the last जब हम इस वाली लास्ट वाली पोजीशन पे पहुंचेंगे तब हम कह सकते हैं ना कि लाइक हमने इस एरे को चेक कर लिया, ठीक है। और लाइक अगर अपन इसको देखते हैं कि लाइक मेरे पास कुछ नंबर है वन ज़ीरो ज़ीरो वन, ठीक है। तो लाइक मैंने इसको फर्स्ट में अगर यहाँ से इसे डिवाइड कराया है और इसके लीडिंग में क्या आ रहा है, ये ज़ीरो आ रहा है, तो क्या ये नंबर मेरा वैलिड होगा? नहीं होगा ये नंबर मेरा वैलिड, ठीक है। अगर मैंने इस नंबर को यहाँ से ब्रेक डाउन कराया, मेरे पास जो स्टार्टिंग की जो अब नया पॉइंट बन रहा होगा वो क्या होगा, ये ज़ीरो होगा ना, इससे नया बनेगा, तो क्या ये मेरे लिए वैलिड होगा? नहीं होगा, ठीक है। तो मीन्स अगर मैं इसको देखूँ कि मेरे पास इस टाइप का एरे है, इससे मैं पॉसिबली कितने बना सकता हूँ, तो मेरे पास फर्स्ट तो वन ज़ीरो वन हो सकता है, ठीक है। दूसरा एरे मेरे पास हो सकता है कि हंड्रेड हो जाए यहाँ पे, और यहाँ पे मेरे पास हंड्रेड कॉमा वन हो जाए, ठीक है। तो ये दो मेरे पास पॉसिबल एरेज हो सकते हैं, इसके अलावा मेरे पास इसकी इस नंबर से कुछ भी पॉसिबल एरेज नहीं हो सकते, ठीक है। तो मीन्स हमारे पास एक कंडीशन ये भी होगी कि हमको लीडिंग ज़ीरो को भी देखना है कि लीडिंग ज़ीरो आए तो हमको उस टाइप के एरेज को स्किप कर देना है, मतलब उसको अपने को टेक नहीं करना है, ठीक है। तो काफ़ी सिंपल सी अप्रोच है। फर्स्ट में अपन क्या करेंगे, जो हमारे पास नंबर होगा उसको अपन one by one by break करते जाएंगे, ठीक है। फिर जो रिमेनिंग नंबर बचेगा अपन उस रिमेनिंग नंबर को भी ब्रेक डाउन करेंगे, लाइक सिंगल स्टेप्स में जाएंगे और हम कितने एरेज फॉर्म कर सकते हैं उसका अपन काउंट निकाल लेंगे, ठीक है। तो चलिए करते हैं इसको कोड में। तो फर्स्ट में अपन यहाँ पे एक मेथड बना लेते हैं जो हमारे लिए पूरी की पूरी कैलकुलेशन करने वाली है, ठीक है। तो प्राइवेट वॉइड, सॉरी वॉइड नहीं होगा, इसका नाम होगा इंट होगा, ठीक है। नाम अपन इसको देते हैं हेल्पर, और इसमें अपन ले रहे होंगे हमारी स्ट्रिंग एस को, I N T के को, ठीक है, और I N T I होगा, जो हमको ये बताएगा कि लाइक हमने जो पार्टीशन किया है उसका स्टार्टिंग पॉइंट क्या है, ठीक है। तो फर्स्ट में लाइक हमारे पास नंबर क्या था जो अपन ने एग्जांपल देखा था वन थ्री वन सेवन करके था, ठीक है। तो इसको अपन ने ब्रेक कैसे किया था, फर्स्ट में अपन ने वन में तोड़ा था, फिर वन थ्री था, फिर वन थ्री वन आया था, फिर वन थ्री वन सेवन था, ठीक है। तो उसके लिए अपन यहाँ पे एक फोर लूप लगाते हैं, ठीक है। तो I N T J equal to I, तो जे हमारा कहाँ तक चल रहा होगा, जो हमारी एस की लेंथ होगी वहाँ तक जाएगा, ठीक है। और जे हमारा यहाँ से क्या हो जाएगा, प्लस प्लस हो जाएगा, हो गया। अब हमको क्या करना है, ब्रेक डाउन करना, तो हम यहाँ पे एक स्ट्रिंग बना लो, ठीक है, नंबर होगा ये हमारा, ठीक है। तो एस डॉट सब स्ट्रिंग होगा, ठीक है, और I plus J plus one, ठीक है। तो लाइक हमने जो भी हमको इसमें स्ट्रिंग से फॉर्म करना था वो हमने इसके अंदर फॉर्म कर लिया, ठीक है। अब इसके बाद लाइक हमारे पास जो भी नंबर बनेगा, ये नंबर हमारा के से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इफ़ जो मेरे पास ये नंबर बना है ये बहुत बड़ा नंबर हो सकता है, ठीक है, तो मैं इसको लॉन्ग में लेता हूँ, ठीक है, लॉन्ग डॉट पार्स लॉन्ग, ठीक है। इसके अंदर अपन भेजते हैं इस नंबर को। अब मेरा नंबर किसमें, एक आ, जो स्ट्रिंग में था वो अब नंबर में बदल गया है, तो ठीक है। अगर ये के से ग्रेटर देन हो तो it means इसको मुझे आगे प्रोसेस नहीं करना है, तो मैं यहाँ से ब्रेक डाउन कर दूंगा, ठीक है। अब ये तो हो गई, हमने इसको एक बार पार्टीशन कर लिया। अब हमारे पास जो इसके रिमेनिंग जो काउंटिंग बची होगी, लाइक इधर वन था तो यहाँ पे कितना थ्री वन सेवन नंबर बचा है, उससे मैं कितनी फॉर्म कर सकता हूँ उसको मुझे चेक करना है, ठीक है। तो लाइक मेरे पास क्या होगा कि अगर मैंने नंबर वन से ब्रेक किया है उसको, तो मेरे पास लाइक इसका काउंट मिलना चाहिए ना, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक काउंट बनाता हूँ, तो I N T count equal to zero रखा है, ठीक है। और यहाँ पे अगर ये कंडीशन ट्रू नहीं होती है तो अदरवाइज इसका नीचे चलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो काउंट है इसको अपन इंक्रीज़ करवा देंगे, लाइक कैसे, काउंट प्लस जो मेरे पास ये हेल्पर है, ठीक है, इस हेल्पर के अंदर क्या भेजेंगे, एस भेजेंगे, के भेजेंगे। अब जो मेरा स्टार्टिंग पॉइंट जो आई था वो आई नहीं रहेगा, क्योंकि मैंने उसकी लाइक उसको ब्रेक डाउन कर लिया, मीन्स उसकी स्टार्टिंग की जो चाहिए थी मुझे वो मुझे मिल गया है, ठीक है। अब जो मेरा एंड पॉइंट हो रहा होगा वो कितना होगा, जे प्लस वन हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो हो गई हमारे पास, लाइक ये हमारे लिए काउंट लेके आ जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन में हमको दे रखा था कि अगर हमारा आंसर बड़ा होता है तो हमको इसका क्या लेना है, मोड लेना है, ठीक है। तो मोड मोड को अपन यहाँ डिफाइन कर दो, तो I N T mod is equal to one two three four five six seven और ये एट और ये सेवन, ठीक है, ये हो गया। और लाइक अब इसकी केस की बात करते कि हमारे पास क्या केस हो रहा था। फर्स्ट केस ये बनता था कि मीन्स हमारे पास अगर लीडिंग ज़ीरो है तो हमको उसको भी नहीं देखना है, तो if S dot character at I equal to equal to zero, ठीक है। तो इट मीन्स इसको अपने को नहीं लेना, तो यहाँ से रिटर्न कर देंगे अपन ज़ीरो को, ठीक है। और हमारा जो बेस केस मीन्स हमने इसको डिवाइड कर लिया है और हम इसकी लास्ट पोजीशन तक पहुँच पा रहे हैं, तो मीन्स कि हम एरे को फॉर्म कर पा रहे हैं। तो इफ़ अगर मेरा जो एस डॉट लेंथ है अगर वो इक्वल टू इक्वल टू क्या हो जाती है, आई के बराबर हो जाती है, तो यहाँ से अपन रिटर्न कर देंगे किसको, वन को, ठीक है। तो और इन द लास्ट में अपन यहाँ से रिटर्न कर रहे होंगे हमारे काउंट को, ठीक है। तो ये तो हो गया। अब इसके बाद अपन इस हेल्पर में इसको कॉल कर लेते हैं। तो लाइक यहाँ से अपन रिटर्न करते हैं हेल्पर एस को भेजा, ठीक है, के को भेजा, और के के साथ लाइक अपने को स्टार्टिंग इंडेक्स हमारा होगा ज़ीरो, ठीक है। तो एक बार रन करते हैं, देखते हैं कि सिंटेक्स एरर तो नहीं कर रहे हैं अपन, ठीक है। तीनों केस चले, कर दो इसको एक बार सबमिट। तो यहाँ पे हो जाती है हमारी टाइम लिमिट एक्सीड, तो अपन इसमें क्या कर सकते हैं, मेमोराइजेशन का यूज़ कर सकते हैं। तो फर्स्ट क्रिएट कर लो I N T D P, ठीक है। तो लाइक हमारे पास कितने स्टेट्स होंगे जो हमारे पास स्ट्रिंग की साइज़ होने वाली है, तो new int S dot length बनाओ, ठीक है, इसमें प्लस करो वन को, ठीक है, ये हो गई हमारी डी पी। इसको हम इस मेथड के साथ भेज देते हैं, तो ये डी पी यहाँ पे आएगा, यहाँ पे अपन इस डी पी को रिसीव कर रहे होंगे, तो I N T D P, ठीक है। तो लाइक हम इस मेथड को जब यहाँ पे कॉल करेंगे तो इसमें भी अपने को पास करना है डी पी को, ठीक है। अब हमको क्या करना है, हमको डी पी की वैल्यू को अपडेट करवाना है, ठीक है। तो इफ फर्स्ट केस ये चेक किया कि अगर हमारे पास डी पी के अंदर वैल्यू है तो नीचे वाले प्रोसेस ना हो, तो डी पी लाइक जो आई है अगर ये हमारा does not equal to zero होता है, ठीक है, तो इट मीन्स यहाँ से रिटर्न कर देना है डी पी को आई को, ठीक है, ये हो गया। और हम यहाँ पे लाइक नीचे जहाँ से रिटर्न करेंगे यहाँ पे वैल्यू को अपडेट करवा देंगे, तो D P I equal to count, ठीक है। तो इसको कर देते हैं अगेन रन, ठीक है, हमारे तीनों केस चल गए, कर दो इसको सबमिट। तो हमारा आज का कोड भी सक्सेसफुल सबमिट हो चुका है। तो बात करते हैं अपन इसकी टाइम एंड स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी की, तो वो क्या हो रही होगी। तो फर्स्ट अगर अपन इसके अंदर देखते हैं इस प्रॉब्लम के अंदर, तो हमने यहाँ पे क्या बनाया है, एक डीपी को बनाया है, ठीक है। ये डीपी हमारा कितना स्पेस लेगी, जितनी हमारी एस की लेंथ होगी, मीन्स अपन बोल देते हैं इसको एन, ठीक है। और उसके अलावा बाकी की जो ये मेथड है ये हमारे लिए पूरा काम कर रही होगी, ठीक है। तो लाइक अगर अपन इसके अंदर देखते हैं तो ये हमारे लिए कितना टाइम ले रहा होगा। तो लाइक अगर हमारे पास एक स्ट्रिंग है, ठीक है, वन थ्री वन वाली, ठीक है, हमने इसको क्या किया था, पहले फर्स्ट में वन किया, ठीक है, थ्री वन सेवन थी, ठीक है, बट जो नेक्स्ट ऑपरेशन हुआ होगा उसमें क्या होगा होगा, थ्री वन सेवन हमारे लिए बची होगी, ठीक है, फिर हमारे लिए बची होगी वन सेवन, फिर हमारे लिए बची होगी सेवन। मीन्स हम क्या कर रहे हैं, हम हर बार इस स्ट्रिंग को लाइक एक एक स्टेप कम हो करते जा रहे हैं। तो मीन्स जो इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होने वाली वो हमारे लिए कितनी होगी, हमारे लिए उसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो रही होगी लॉग लाइक जो हमको के तक ही चाहिए ना, के से ये नंबर बड़ा तो हो नहीं सकता है, ठीक है, ठीक है। फर्स्ट में ये नंबर था, ये मेरा के के बराबर हो सकता था, मीन्स के से मेरा ये नंबर छोटा हो सकता था, बट के से बड़ा तो नहीं हो सकता था। मीन्स तो इसकी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी इसकी फॉर लूप की, वो हो रही होगी लॉग के, ठीक है। और हमारे पास जो स्ट्रिंग है उसकी साइज़ कितनी है, एम, तो अपन इसका करवा देंगे इसमें एम में मल्टीप्लाई, ठीक है। तो ये तो हो जाएगी हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हमारे कोड की। अगर हम बात करते हैं इसकी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी की, तो हमारा कोड कितना स्पेस ले रहा होगा, जो हमारे पास डीपी का होगा, ठीक है। तो डीपी का कितना स्पेस है हमारे पास, लाइक एन साइज़ की हमारे पास बन रही है, तो हमारी जो इसकी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी होगी वो कितनी होगी, ओ एन। और हमारी जो इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो रही होगी वो हो रही होगी लॉग के मल्टीप्लाई बाय एन, ना कि एम एन, ठीक है। क्या हम इस कोड को लाइक इटरेटिव फैशन में लिख सकते हैं? हाँ जी लिख सकते हैं। तो कैसे लिख रहे होंगे हम, तो फर्स्ट लाइक हमको डीपी तो चाहिएगी चाहिएगी इसके अंदर, तो फर्स्ट अपन इस रिटर्न स्टेटमेंट को करते हैं और इन्हीं स्टेप्स को अपन यहाँ पे लिख रहे होंगे, ठीक है। तो फर्स्ट अगर आप यहाँ पे देखो हम कर क्या रहे हैं, हमने इस स्ट्रिंग को ब्रेक डाउन करवाया है, ठीक है, वन बाई वन। तो अपन ने यहाँ पे एक फॉर लूप बनाओ, I N T I equal to zero से चालू हुआ, ये कहाँ तक जाएगा, जहाँ तक मेरी एस डॉट लेंथ होगी वहाँ तक ये जा रहा होगा, और आई प्लस प्लस होगा यहाँ से, ठीक है। तो फर्स्ट कंडीशन हमने क्या देखी थी, जो भी मेरे पास लाइक स्टार्टिंग पॉइंट था वो स्टार्टिंग पॉइंट में क्या हो जाता था कि लाइक मेरे पास वो आई है, अगर उसमें वो ज़ीरो के बराबर है तो मुझे उसको नहीं लेना। तो मैं यहाँ पे एक कंडीशन लगा देता हूँ कि if S dot character at I पे अगर वो इक्वल टू इक्वल टू ज़ीरो है तो उस केस में यहाँ से भाई तुझे ज़ीरो को नहीं लेना है, तो मीन्स इस स्टेप को तुझे भूल जाना है, ठीक है। कंटिन्यू मतलब इस पार्टीशन की अब कोई वैल्यू है नहीं तो दूसरे पार्टीशन पे जा, ठीक है, ये हो गया। अब इसके बाद अगर हमारा ये पार्टीशन वैलिड है, मतलब इसमें लीडिंग ज़ीरो नहीं है, तो मीन्स जो इसके बाद की जो स्ट्रिंग बची है तुझे उसको चेक करना है, ठीक है। तो लाइक हमारे पास यहाँ पे एक फॉर लूप बनाया अपन ने, ठीक है, इसके बाद के नेक्स्ट पार्टीशन, ठीक है, तो इसको जे बनाओ, ठीक है, आई से चालू होगा, ठीक है, और ये जे टेंस टू मेरा कहाँ तक जाएगा, जितनी मेरी एस की लेंथ होगी, एस डॉट लेंथ।
और यहाँ पे हो जाएगा हमारा जे प्लस प्लस, हो गया, ठीक है, हाँ हो गया। अब इसके बाद नेक्स्ट में क्या था हमारे पास, अब क्या एक सब स्ट्रिंग होगी, मीन्स जो हमारे पास आई था पहले वन फिर वन थ्री ऐसे करके आया होगा ना, ठीक है, तो हम उस चीज़ को देख रहे होंगे। तो लाइक मेरे पास यहाँ पे एक स्ट्रिंग बन जाएगी नंबर करके जो हमने नीचे बना रखी है, ठीक है। लाइक अपन यहाँ से इसको कॉपी कर लेते हैं, आ, ये एज डॉट ये स्ट्रिंग, ठीक है, और इसको यहाँ पे पेस्ट किया, ठीक है, ये स्ट्रिंग हो गई। लाइक हमको इसकी कंडीशन भी चेक करनी है, क्या कंडीशन कि ये इसमें हो तब इसको ब्रेक कर देना है, ठीक है। तो ये सेम कंडीशन को अपन यहाँ पे भी यूज़ कर सकते हैं, कर सकते हैं यूज़, ठीक है। अब इन केस हमारी जो ये कंडीशन अपन ने लगाई है, अगर ये कंडीशन हमारी क्या होती है, वैलिड होती है, ठीक है, अगर ये वैलिड नहीं होती तो मीन्स हमको इसको कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो हम यहाँ पे जो हमारी डीपी करके चल रहा होगा, ठीक है, हमारे पास जो एंड पॉइंट है अपन उस एंड पॉइंट पे वैल्यू को डाल देंगे, ठीक है। जो एंड हो रहा होगा J plus one equal to इसका हो जाएगा हमारे पास डी पी, जो इसके पास पुराना काउंट होगा वो, और लाइक अपन इसको प्लस करवा देंगे डी पी डॉट स्टार्ट वाली से। क्यों? क्योंकि लाइक हमारे पास जो स्टार्टिंग पोर्शन है, ठीक है, क्या स्टार्टिंग पोर्शन था, मीन्स हमने अगर वन को लिया तो वन वाला आ जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद अगर हमारे पास लाइक इस टाइप में डिवीज़न हुआ है तो मीन्स हमारे पास इतना, फिर इसके बाद इस जो थ्री नंबर से चालू हुई है स्ट्रिंग उसके अंदर कितना कैलकुलेशन है, उन सबका सम होके इधर जे प्लस वन के अंदर जाके सेव हो जाएगा, ठीक है। और इसका अपन ले लेंगे यहाँ से मोड, ठीक है, एंड then अपने को क्या करवाना रहेगा, अब लास्ट में जाके यहाँ से रिटर्न करवाना रहेगा D P S dot length पे क्या डी पी बनी है हमारे पास उसको, ठीक है। देन बाकी के कोड को अपन हटा देते हैं इसमें से क्योंकि ज़रूरत नहीं है अपने को, ठीक है। तो कर दो इसको रन, आ गई हमारे पास एरर क्योंकि हमने यहाँ पे लिख दिया था वी करके, मोड ही लेना था बस। हम्म, क्योंकि एरर इसलिए भी आई क्योंकि हमने इसको फर्स्ट वेरिएबल को इनिशियलाइज ही नहीं किया, तो D P zero equal to हो जाएगा हमारे पास वन। तीनों केस चले, कर दो सबमिट। तो ये कोड भी हमारा सक्सेसफुल सबमिट हो चुका है। अगर इसकी टाइम एंड स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी देखें तो इसका भी जो टाइम एंड स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी होगा वो सेम ही होगा जो प्रीवियस मेथड का था। तो गाइज ये था हमारा आज का सॉल्यूशन। उम्मीद है कि आपको हमारा ये सॉल्यूशन अच्छा लगा होगा। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।